स्वागत है डियर मेंबर। इस चैनल पर भी जो भी छात्र मेंबरशिप ले चुके हैं तो सभी छात्रों के लिए आज से रेगुलर क्लास देखने को मिलेगा। पिछले वीडियो में हम आपको जानकारी दिए होंगे कि 15 दिसंबर से रेगुलर मिल जाएंगे, लेकिन हम किसी कारणवश कल आप लोग को साथ हम वीडियो शेयर नहीं कर पाए। लेकिन आज से आप लोग को रेगुलर क्लास देखने को मिलेगा। मेरे तरफ से पूरा प्रयास रहेगा कि आप लोग को दो से तीन वीडियो मिल जाएंगे, नहीं तो कम से कम आपको एक नहीं तो दो आपको प्रतिदिन वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। पूरा प्रयास रहेगा रेगुलर। वैसे आप लोग को एक वीडियो देखने को मिलेगा और समय मिलता है तो दो से तीन वीडियो भी हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो इसलिए आप लोग को कॉल नहीं करना है ज़्यादा, हम अपने तरफ से पूरा प्रयास करेंगे कि आपको जितना ज़्यादा क्वेश्चन हो सके उतना ज़्यादा आप लोग को हम प्रोवाइड करवाएंगे। और जो भी क्वेश्चन हम आप लोग को प्रोवाइड कराएंगे वही क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में आने वाले है। बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन है और आप लोग को ध्यान से पढ़ना है, हंड्रेड परसेंट आप लोग सफल करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में वाटर मार्क कौन सा टैब में रहता है। आपको बता दूं मेन्यू से जो है हर एक साल दो तीन नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए आप लोग को मेन्यू पर भी थोड़ा ध्यान देना है। यहाँ पे मेन्यू से ये क्वेश्चन है, आपको बताना है कि एम एस वर्ड में वाटर मार्क कौन सा ऑप्शन में रहता है। सबसे पहला ऑप्शन है इंसर्ट, पेज लेआउट, रिव्यू और व्यू। तो पेज लेआउट ऑप्शन में जो है वाटर मार्क का ऑप्शन रहता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे। सेकेंड में आपको बताना है कि M S Word spelling check कौन सी टैब में रहता है। बाय डिफ़ॉल्ट आप लोग एफ सेवन की सहायता से स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक करते होंगे, लेकिन इसमें आपको बताना है कि spelling and grammar check option रहता कौन सा टैब में है, ये आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है इंसर्ट, रेफरेंस, रिव्यू और व्यू। तो इसका सही आंसर आपको बी नंबर हो जाएंगे। रेफरेंस में आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक का ऑप्शन मिल जाएंगे फर्स्ट में, तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे। उसके बाद चार में आपको बताना है कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में पेज बॉर्डर कौन सी टैब में रहता है। पेज बॉर्डर जो आप लगाते हैं डॉक्यूमेंट में वो कौन सा टैब में रहता है, ये आपको बतानी है। इसी तरह से आप लोग को एग्जाम में देखने को मिलेगा क्वेश्चन, और हर एक साल आपको टैब से चार पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये दो हज़ार उन्नीस में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे। पेज लेआउट में आप देख लीजिएगा, पेज बॉर्डर का ऑप्शन रहता है और साइड में पेज कलर का भी ऑप्शन रहता है। तो ये सभी ऑप्शन आपको पेज लेआउट में मिल जाएंगे। उसके बाद पाँच में आपको बताना है कि एम एस वर्ड में माइक्रो का क्या काम है। एम एस वर्ड में सबसे लास्ट व्यू में देख लीजिएगा माइक्रो का ऑप्शन रहता है। तो आपको बतानी है कि एम एस वर्ड में माइक्रो का क्या काम है, ये आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है रिकॉर्ड करने के लिए, डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने के लिए, शॉर्टकट फंक्शन को चलाने के लिए। माइक्रो से आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और जो भी फंक्शन की है, जो भी आप फंक्शन देखते हैं एम एस वर्ड में, सभी फंक्शन को आप रिकॉर्ड के सहायता से क्रिएट करके आप उसे शॉर्टकट कुंजी बना सकते हैं। इसका सही आंसर आपको डी हो जाएंगे, ए एवं सी दोनों हो जाएंगे। आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और कोई भी फंक्शन को जो आप शॉर्टकट कुंजी बना सकते हैं। जो भी आप एम एस वर्ड में देख रहे हैं, बोल्ड, इटैलिक, पेज कलर, जो भी आप करना चाहते हो रिकॉर्ड की सहायता से आप कर सकते हैं। शॉर्टकट कुंजी आप बना सकते हैं आसानी से रिकॉर्ड की सहायता से, ठीक है।
उसके बाद छः में आपको बताना है किसी वर्कशीट में चयनित स्तंभ को छुपाने के लिए एम एस एक्सेल में किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहला ऑप्शन है alt H, shift H, control zero. आपको बतानी है कि एम एस वर्ड में कॉलम को जो हाइड करेंगे वो कौन सा शॉर्टकट कुंजी से हाइड करेंगे, ये आपको बतानी है। तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे, कंट्रोल जीरो करेंगे तो कोई भी कॉलम को आप हाइड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद साथ में आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस उपकरण गेमिंग पर्पस उद्देश्य के लिए अधिकतर उपयोग किया जाता है। आपको बतानी है कि कंप्यूटर में गेम खेलने के लिए कौन सा डिवाइस को सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है और आसान तरीके से गेम को खेला जा सकता है, ये आपको बतानी है। तो सबसे पहला ऑप्शन है टच स्क्रीन, कीबोर्ड, जॉयस्टिक और माउस। तो इसका सही आंसर आपको सी हो जाएंगे, जॉयस्टिक से गेम खेलना काफ़ी आसान हो जाता है। तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे। उसके बाद आठ में आपको बताना है कि एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शो व्यू में अगली स्लाइड पर जाने के लिए डैश डैश का उपयोग किया जाता है। सबसे पहला ऑप्शन है राइट एरो की, एफ वन, एन और पी। इसका सही आंसर आपको ए हो जाएंगे, राइट एरो की दबाएंगे तो आप अगले पेज पे जा सकते हैं। एरो की जो होता है चार प्रकार का होता है, ठीक है। तो आप इस वाले एरो को दबाएंगे तो अगले पेज पे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको ए नंबर हो जाएंगे, राइट एरो की, ठीक है। उसके बाद नौ में आपको बताना है कि एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में एक टेबल इंसर्ट करने के लिए डैश डैश मेन्यू पर क्लिक करना चाहिए। एम एस वर्ड में टेबल जो आप इंसर्ट करेंगे तो कौन सा मेन्यू से इंसर्ट करेंगे ये आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है home, tools, insert, page layout. तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे। इंसर्ट में जो है टेबल का ऑप्शन रहता है सेकेंड में, आप लोग देख लीजिएगा, वहाँ से आप लोग आसानी से कोई भी टेबल को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको बतानी है नया समय और दिनांक निर्धारित करने के लिए आप डैश डैश का उपयोग कर सकते हैं। File menu, insert menu, control panel और टूल्स मेन्यू। तो आप कंट्रोल पैनल के सहायता से डेट को आप सही कर सकते हैं, डेट को चेंज कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम हुआ है डेट से रिगार्डिंग तो आप कंट्रोल पैनल में जाकर वहाँ से सुधार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ग्यारह में आपको बताना है कि एम एस एक्सेल 2016 में उपलब्ध अधिकतम रॉ पंक्ति की संख्या कितनी होती है। यहाँ पे रॉ की पंक्ति पूछा जा रहा है। सबसे पहला ऑप्शन है बारह लाख पच्चीस हज़ार सात सौ छियासी, सेकेंड में अट्ठाईस लाख छियानवे हज़ार चार सौ पच्चीस, उसके बाद पैंतीस लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ नब्बे और डी में है दस हज़ार अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो ये हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं बिहार बेल्ट्रॉन में, तो ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। रॉ की जो संख्या होती है टोटल दस हज़ार अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होता है और कॉलम की जो संख्या होता है सोलह हज़ार तीन सौ अड़तालीस होता है, ठीक है। तो ये दोनों का आपको ध्यान में रखनी है, दोनों में से कोई एक जो है हर एक साल पूछे जाते हैं, तो अब की बार भी ये दोनों में से कोई एक आ सकता है। उसके बाद बारह में आपको बताना है कि एम एस वर्ड में वर्तनी और व्याकरण जांच करने के लिए आप डैश डैश को दबाया जाना चाहिए। एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ सेवन के सहायता से आप स्पेलिंग एंड ग्रामर को चेक कर सकते हैं। जैसे आप कोई भी टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं उसके नीचे में रेड कलर जो लग जाता है तो उसे भी आप हटा सकते हैं एफ सेवन की सहायता से। उसके बाद इंटर इंटर कीजिएगा तो जो भी रेड कलर का होगा नीचे में वो सभी हट जाएंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे।
उसके बाद तेरह में आपको बताना है कि एम एस वर्ड स्क्रीन में आप जूम कंट्रोलर को कहाँ पाते हैं। आपको बताना है कि एम एस वर्ड में जो जूम रहता है वो कहाँ पे रहता है, ये आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है टॉप राइट में, बॉटम राइट में और टॉप लेफ्ट में। इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे। एम एस वर्ड में देख लीजिएगा सबसे नीचे में एक कोना पे जो है जूम का ऑप्शन रहता है, बाय डिफ़ॉल्ट वहाँ पे हंड्रेड रहता है, आप जितना मर्जी उतना मर्जी आप जूम कर सकते हैं। तो सबसे नीचे में देख लीजिएगा साइड में जूम का ऑप्शन रहता है। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे, बॉटम राइट में, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है कि संक्षिप्त रूप डब्ल्यू डब्ल्यू डैश डैश के लिए प्रयुक्त किया जाता है। डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या है और ये किस में उपयोग किया जाता है, ये आपको बतानी है। सब, सबसे पहला ऑप्शन है वेब वर्ल्ड वाइड, थर्ड में है वर्ल्ड वाइड वेब। तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे, डब्ल्यू डब्ल्यू का full form world wide web होता है, ठीक है। उसके बाद पंद्रह में आपको बताना है this shortcut control Y in M S Word use. आपको बताना है कि एम एस वर्ड में कंट्रोल वाई से क्या होता है, ये आपको बतानी है। सबसे पहला ऑप्शन है create a bullet list, redo the last action, undo a bullet, undo the last action. तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे। जब भी आप कोई भी टेक्स्ट को डिलीट करते हैं तो उसे दोबारा लाना चाहते हैं तो कंट्रोल वाई कीजिएगा तो अंडू हो जाएंगे। उसके बाद सोलह में आपको बताना है कि एम एस एक्सेल में कंट्रोल स्पेस कुंजी संयोजन का उपयोग डैश डैश के लिए किया जाता है। सबसे पहला ऑप्शन है किसी कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए, किसी रॉ को सिलेक्ट करने के लिए, किसी सेल को छिपाने के लिए, किसी कॉलम को छिपाने के लिए। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे, किसी भी रॉ को सिलेक्ट कर सकते हैं। एम एस एक्सेल में इस तरह से रॉ होता है और ऊपर से नीचे की ओर जो रहता है इसे हम कॉलम कहते हैं। तो कॉलम में देख लीजिएगा सबसे ऊपर में ए बी सी डी ऐसे रहता है, ठीक है। और नीचे में देख लीजिएगा रॉ की जो संख्या होता है तो रॉ के साइड में साइड में देख लीजिएगा वन टू थ्री ऐसे रहता है। तो आप यहाँ पे क्लिक जैसे ही कीजिएगा और कंट्रोल स्पेस कीजिएगा तो रॉ की जो है पूरा लाइन सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। आप लोग एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा एम एस एक्सेल में कंट्रोल स्पेस दबाइएगा तो रॉ जो होगा आपका सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको बी हो जाएंगे। उसके बाद सत्रह में आपको बताना है कि M S Word page border dash dash tab में होता है। ये क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस का पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसलिए आपको ध्यान देना है क्योंकि हर एक साल का जो क्वेश्चन होता है वही क्वेश्चन जो है रिपीट किए जाते हैं, ठीक है। अब की बार जो हम कोर्स प्रोवाइड किए थे स्टेनोग्राफर को, तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट जो है क्वालिफाई किए थे और जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था वही क्वेश्चन हम स्टूडेंट सबको प्रोवाइड किए थे। तो टोटल उसमें आठ हज़ार क्वेश्चन देखने को मिला था स्टूडेंट सबको हिंदी मीडियम में। तो बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आए थे कि, कि आप जो क्वेश्चन प्रोवाइड किए थे उसी क्वेश्चन से सभी क्वेश्चन देखने को मिला था, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही क्वेश्चन को जो है हर एक साल रिपीट किए जाते हैं। इसमें आपको बताना है कि एम एस वर्ड में जो पेज बॉर्डर होता है वो कौन सा टैब में होता है, ये आपको बतानी है। तो सबसे पहला ऑप्शन है होम, इंसर्ट, पेज लेआउट और रिव्यू। तो पेज बॉर्डर जो होता है ये पेज लेआउट में होता है, तो देख लीजिएगा पेज लेआउट में जो है पेज बॉर्डर का ऑप्शन रहता है।
तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे। उसके बाद अठारह में आपको बताना है कि एम एस वर्ड में टेक्स्ट को सेंटर में कैसे लाएंगे। एम एस वर्ड में जो कोई भी टेक्स्ट को आप टाइप करते हैं तो उसे सेंटर में किस शॉर्टकट कुंजी से लाएंगे, ये आपको बतानी है। तो सबसे पहला ऑप्शन है control centre, alt E, control E, A और सी दोनों। तो इसका सही आंसर आपको सी नंबर हो जाएंगे। कंट्रोल ई से कोई भी टेक्स्ट को आप सेंटर में ला सकते हैं। कोई भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके कंट्रोल ई दबाइएगा तो वो सेंटर में आ जाएंगे एम एस वर्ड में, ठीक है। उसके बाद उन्नीस में आपको बताना है कि एम एस एक्सेल में सम फंक्शन डैश डैश के लिए उपयोग किया जाता है। एम एस एक्सेल में सम फंक्शन का यूज क्या होता है ये आपको बतानी है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहला ऑप्शन है जोड़, भागा, उसके बाद प्रतिशत। इसका सही आंसर आपको ये हो जाएंगे, सम फंक्शन का जो यूज होता है वो जोड़ने के लिए होता है। तो इसका सही आंसर आपको ये हो जाएंगे। उसके बाद लास्ट में आपको बताना है, इसका आंसर आप लोग को देना है कि रैम का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म जो होता है, इससे मात्र दो तीन नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं और शॉर्टकट कुंजी से ऐसे सात नंबर का पूछे जाएंगे, ठीक है। और मेन्यू से ऐसे पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो बाकी होते हैं M S Excel, M S PowerPoint, इन सबसे क्वेश्चन आते हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो पच्चीस नंबर का आपको तो एम एस एक्सेल से आ जाएंगे। एम एस एक्सेल जो आएंगे उसमें दो हज़ार सात, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार सोलह तीनों वर्जन का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस चैनल पर आपको रेगुलर जो क्लास हम करवाएंगे तो सभी वर्जन को लेकर हम चलेंगे। तो ये फर्स्ट क्लास था, तो अगले वीडियो के लिए आप लोग बने रहिए। और भी कोई क्वेश्चन है तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।